हेलो एवरिवान वेरी वेरी गूड इवनिंग वेलकम बैक तो माई चानल तो आज का व्लॉग स्टार्ट हुआ है इवनिंग से और यहां पे अभी वेजिटेबल्स मार्केट से मम्मी पापा लेकर के आए हैं सो यहां पे यह पीहू देख रही थी वैशनो देवी और आज ब करके और यहां पे मम्मी सबजी कट कर रही हैं तो यह सारी सबजी हम लोग पाव भाजी में दालते बहुत सारे लोग हैं मुंबई में यहां पर मैंने देखा है कि दाला जाता है क्याबिज सिर्फ ज़्यादा करके इसमें ऐलू ही होता है या फिर कालीफ्रार नाल दिया तो डाल दिया वहां चोपी बद सब्क बैग सब्सके तूसला नाल पतल बगल कुकर में रख करके आती हूँ और बस थोड़ा वही शाम का जो थोड़ा बहुत काम होता है वो सब यहां पे चल रहा है बारिश होई रही है बौड़ा, इंवक लडिन कादिए नहां रहां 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 बन्कि पगदाई रहां अग। को दाख है कि लड़ा ब scalar थकादि长 पाहि नहीत कि अवड़ा आपल यग। है वो लूड़ा नहीत में तुड़ा नहीत नहीत तो बस वही थोड़ी बहुत सब्जी वगएरा थी जो मम्मी फ्रिज में रख रही थी और बोल रही थी पैठके तुम्हारी फ्रिज भी किसी दिन साफ कर देता हैं काफी गंदी हो रही है और यहां पे यह पाव भाजी को छोकने के लिए सिंपल सा वही तरीका है थोड़ा सा ओयल लेकर के इसमें प्याज और टमाटर को अच्छे से भून लेते हैं आप चाहें तो आप इसको मिक्सी गैंडर में भी पी सकते हैं मैंने चौपर में ही चौप कर दिया है और फिर पू मैं छेट करके हम लोग क्लीं कर रहा है तो मम्मी की हल्फ से होता जा रहा है और यहां पर आज नाश्टे में बन रहा है बर्गर कूईकी कल पथा है ह diffused मैंब कर देरा मंन था बर्गर खाने का इसलिए ज्यादा कर प्र एस नाहीं हैं था sut रहा हमें इस पाव zijा मीं जकICO अ तो अब ही मैं यहां पर यूज करने जा रही हूं मामा अट का मुलतानी मिट्टी फेस वाश एंड उसी का ही फेस पैक है जो कि काफी ज्यादा अच्छा है इस गर्मी अगर आप अपने फेस को धूल मिट्टी और डर्ट से दूर रखना चाहते हैं अपनी स्किन को सॉफ्ट चाहते हैं तो आप इस फेस पैक को जरूर एक बार यूज करके देखिएगा कॉम्बे में यूज करेंगे तो आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो चलो सबसे पहले मैं यहां पर मुलतानी मिट्टी का फेस वाश यूज करने जा रही हूं तो मैं आपको इसका इं मॉस्चर होता है, स्वेट होता है उसको एब्सॉर्ब करना और आपकी इसकिन को अच्छे से फ्रम करना तो मैं इस फेस वाश को और पैक को काफी ताइम से यूज कर रही हूं यह हमफुल केमिकल से फ्री है और नैच्रल इंवीडियन्ट है अगर आप इसको पर्चेस करना है और आपको इसका बिफोर और आफटर लुक भी देख सकते हैं फेस वाश के बाद अब मैं यहां पर यूज करने जा रही हूं मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक जिसमें अगेन मुल्तानी मिट्टी और बल्गिरियन रोज है जो कि आपके स्किन को पिंकिश रोज टाइप करगे ग्लो प्रवाइड करता है आपको पता होगा ममा अर्थ के प्रॉडक्ट है यह ममा अर्थ की वेबसाइट पर उसकी एप पर अमाजोन नाइका फ्लिपकार्ट की परपल पर तो अवलेबल हैं साथ-साथ यह आपके नेरबाई लोकल स्टोर पर भी एजिली मिल जाते ह हैं तो चलिए इसके पाक को अप्लाइ करते हैं और इसका भी आपको मैं बिफोर और आफ्टर लुक दिखाती हूं काफी ज्यादा अच्छा है गुड्मेस से भरा हुआ है और ममा अर्थ जितना प्लास्टिक यूज करता है उससे कहीं ज्यादा यह प्लास्टिक रिसाइकल करता है यह हमारी इंडियन ब्रैंड है और ममा अर्थ ने अपनी एक ओफिशल आप भी लॉंच कर दी है यूजर गेट अर्ली एकसेस टू सेल्स एंड एक्स्टर डिस्काउंट तो मैं आपको लिंक दे दूंगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल्कुल भी मिसाउ कर देना है प्लेन वॉटर से अगर इसके प्राइस की बात करें तो यह है 349 रुपीज का एंड़ेट ग्राम का यह प्रॉडक्ट है तो यहां पर मैंने अपने फेस को वाश कर दिया है और अब आप बिफोर और आफ्टर लुक देख सकते हैं काफी ज्यादा अच्छा ग्ल की प्रोसेस है पहले मक्षन बनाया ममी ने उसके बाद फिर इसको पकने के लिए रख दिया था धीरी थी मैं आच में यह पक करके बन के तयार हो गया है उसके बाद रात में यहां पर पिफु अपनी नन्यू से मालिश करवा रही थी थोड़ा सा चंपी बालों में और हाथ पैरों में भी थोड़ा थोड़ा सा वो लगवा रही थी तो मैंने यहां पर थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लिया था अब यूसके सोने का टाइम हो गया है अब वो सोने जाएगी और फिर नेक्स डे मॉर्निंग में मिलती हूँ मैं आपको स्कूल जाते टाइम तो बस यहां प अब बच्छों को तैयार करना बहुत मुश्किल काम हूता है पहले तो उसको उठाना उठाने में बहुत देर तक वो उठती है राम से ममा में ठख गयी हूँ नहीं उठना है यह अज लाज डे है क्या ऐसे करके वो उठती है सो बस यहां पर उसको तैयार कर रहे हैं और मैं सेमनों की थोड़ी बहुत मस्ती मजाग जो है वो चलता रहता है यहां मैं तयार करते करते विए सोच रही थी कि आगे कैसे प्यूहू तयार होगी कैसे मैंनेज होगा सब कुछ काम जब आगे आने वाले टाइम में कैसे मैं करूंगी अभी तो मैं उसको कैसे ना कैसे करके तय कर लेती हूँ फिर कौन करेगा वही सब बाते हैं सोच के मुझे बहुत टेंशन हो रही थी पीहू के लिए खेर कोई बात नहीं तो बस उसके बाद यहाँ पर वर्मा जी के टिफिन की तयारी मैंने स्टार्ट कर दिये मम्मी नीचे गई थी मंदिर में दर्शन करने आजकल सावन चल रहे हैं तो नीचे मंदिर संकर भगवान का है मम्मी डेली चली जाती है जल चढ़ाने पहले मैं जाती थी अब आजकल मैं नहीं जा पाती हूँ तो मम्मी है वो तो डेली जाती ही है और यहाँ पर मैंने सोचा जब तक मम्मी नीचे दर्शन करके आएंगी जब तक मैं सबजी चौक दूँगी वैसे मम्मी ही बनाती है आजकल वर्मा जी का टिफिन बट अभी वो नीचे थी तो इसलिए मैं यह उस तरह से करके टिफिन मैं पैक कर देती हूँ आजकल दही नहीं ले जाते हैं वो क्योंकि बारिश की वज़े से गला खराब होने का ज़्यादा डर रहता है इसलिए बागे आप लोग बताईए आप लोग के शहर का क्या हाल है आजकल मुंबई में तीन दिन से हाई अलर् बट रुकी तो बिल्कुल थी ही नहीं आप लोग बताईएगा आपके शहर का क्या हाल है तो ये आलू बैगन की सबजी मैंने इसको छौक दिया है प्याज लेसून और क्या बोलते मेथी से और अच्छा लगता है मेथी से छौकतें पर मसाला भूनने के बाद मैंने यहाँ पर आलू बैगन डाल दिया है अब बस सीटी लगा देंगे पांच से साथ मेट में हमारी सबजी बन के तयार हो जाएगी और मैं इस व्लॉग कहीं पैन कर देती हूँ इसके बाद आपको कल मिलूंगे अच्छे से व्लॉग के साथ अब तक लिए टेक केर बाई बाई एंड वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कर दीजेगा